Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ क्लास 11 की जो आपकी woven words बुक है उसका, उसकी poem number 9 which is refugee blues. तो ये वर्ड जो रेफ्यूजी है इसका मतलब क्या होता है पहले मैं आपको ये बता देती हूँ। रेफ्यूजी यानी वो लोग या वो कम्युनिटी या वो जात के लोग जिनको अपनी ही कंट्री वाले, अपने ही देश वाले उनको अपनी कंट्री से बाहर निकाल देते हैं। फिर वो बेचारे अलग-अलग देशों में, अलग-अलग कंट्रियों में भटकते रहते हैं कि हमें एक्सेप्ट कर लो, हमें पनाह दे दो रहने की, हमें रहने की जगह दे दो, लेकिन वो लोग भी उन, इन लोगों को जगह नहीं देते। फिर ये क्या करते हैं, ये बेचारे अपना बोरिया बस्तर, घर, सा-, फैमिली, सब बच्चों को लेके इधर उधर भटकते रहते हैं। तो जो भटक, भटके हुए लोग होते हैं जिनको अपनी कंट्री वाले निकाल देते हैं और कोई दूसरी कंट्री इनको एक्सेप्ट नहीं करती, रहने की जगह नहीं देती, भटकते रहते हैं, उन्हें हम कहते हैं रेफ्यूजीज़। अभी जो वर्ड है ब्लूज़, इसका मतलब क्या होता है? ब्लूज़ का मतलब सैडनेस, दुख, तकलीफ, पेन, जो कि रेफ्यूजीज़ झेलते हैं, इधर उधर भटकते हैं अपनी पूरी ज़िंदगी, और कोई इनको कोई प्रॉपर रहने की जगह, स्थान या कोई कंट्री या इनकी कोई पर्सनल कोई आइडेंटिटी नहीं होती कि हाँ ये व्यक्ति इस कंट्री का है। भटकते रहते हैं ये लोग, छुपते छुपाते रहते हैं, दूसरी कंट्री वाले इनको मारने पे तुले रहते हैं कि मर जाए तो ज़्यादा बेटर है। तो इन रेफ्यूजीज़ का जो पेन है वो आज हम इस पोम में पढ़ेंगे। और कौन थे रेफ्यूजीज़, क्या था, कैसे था, पहले मैं आपको पोएट के बारे में बताऊंगी, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि किस रेफ्यूजीज़ के बारे में यहाँ बात हो रही है। सो, जो ये पोएट की पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं, ये पोएट हैं इस पोम के, जिनका नाम है वॉयस्टन ह्यूग ऑडन। इनका बर्थ ईयर 1907 में हुआ था और इनकी डेथ ईयर 1973 में हुई थी। He was a student and later a professor of poetry at Oxford University. ये एक स्टूडेंट रह चुके थे पहले, कहाँ के, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के, और बाद में कई साल बाद वो प्रोफेसर ही बन गए पोइट्री के, यानी कवि, कविताएं कैसे लिखते हैं, कवि कैसे बनते हैं, उसके, अ, प्रोफेसर बन गए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में। यानी यहीं से पढ़ाई करी और यहीं पे इनका जॉब लग गया। One of the most important poets of the century, he has published several collection of poems noted for their irony and wit. तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट और काफ़ी फेमस पोएट रहे हैं सेंचुरी के। कौन सी सेंचुरी की, कौन सी सेंचुरी के फेमस पोएट रहे हैं? ट्वेंटियथ सेंचुरी के। और उन्होंने कई सारी पोम्स जो है पब्लिश करी अपनी लाइफ में, और जो इनकी पोम्स हैं यूजुअली आयरनी और विट के ऊपर डिपेंडेंट रहती थी। आयरनी यानी लोगों की लाइफ में जो भी विडंबना होती है वो, और विट यानी इंटेलिजेंस, इन सब के बेसिस पे इनकी पोम्स की थीम रहती है। Although a modern poem, Refugee Blues uses the ballad form of narration. अब ये जो पोम है जिसका नाम है refugee blues, जो आज हम पढ़ने वाले हैं, ये काफ़ी मॉडर्न पोम है, कोई बहुत पुराने ज़माने की नहीं है।
लेकिन इसमें किस तरीके का नरेशन यूज़ किया है पोएट ने? बैलाड। अब बैलेड या बलाड फॉर्म का जो नरेशन होता है, इसमें पोएट अपनी पोम को, अपनी कविता को छोटे छोटे स्टैंजाज यानी छोटे छोटे पैराज में डिवाइड कर देता है and uses songs for the narration, यानी गाना गाते गाते अपनी, अपने दुख और तकलीफ का गाना, दुख भरा गाना गाते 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 अपनी पोम को पूरा डिज़ाइन करते हैं। तो बेसिकली सॉन्ग, पेनफुल, दर्द भरा जो गाना उन्होंने यूज़ किया है अपनी इस पोम को लिखने में। ओके, अब जो खुद वॉस्टन ह्यूग ऑडन थे, ये एक कौन थे? ये एक जर्मन ज्यू थे। ज्यू जैसे हिंदू होते हैं, मुस्लिम होते हैं, वैसे ज्यू भी एक कम्युनिटी होती है। इसको हिंदी में कहते हैं यहूदी लोग, जो कहाँ रहते थे? जर्मन में, यानी जर्मनी में। तो जर्मनी में रहने वाले यहूदी लोग जूस थे, उन्हें हम जर्मन जूस कहते थे। अब जर्मनी में तो कौन वहाँ का हेड था? हिटलर था, हम सबको पता ही है। तो ये पोम उस ज़माने की है जब जर्मनी में हिटलर का राज था और हिटलर कहता था कि मेरी कंट्री में जितने भी जूज हैं, जितने भी यहूदी लोग हैं, वो सब बाहर निकल जाएं। कंट्री जो जर्मनी है उसमें प्योर जर्मन्स, यानी जो जिनके माँ बाप और जिनकी नस्लें, पुरानी नस्लें सिर्फ जर्मन की ही थी, वो प्योर जर्मन्स रहेंगे, ये जूज यानी यहूदी लोग यहाँ पे नहीं रहेंगे। तो उसने एक नाजी पार्टी बनाई कि चलो अब मैं पार्टी फॉर्म करता हूँ, एक कम्युनिटी फॉर्म करता हूँ कि इन यहूदियों को, इन जूस को हमारी कंट्री से हमें बाहर फेंकना है। उन्होंने इसको निकालना स्टार्ट किया, जो चले गए चले गए, जो नहीं गए कि अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के कहाँ जाएं भाई ये बेचारे जूस भी, कोई दूसरी कंट्री भी इनको एक्सेप्ट नहीं कर रही थी। तो उसने होलोकॉस्ट किया, यानी एक कॉन्सेंट्रेशन कैंप, एक कमरों में बहुत सारे जूस को इकट्ठा करके कर दिया और पूरे उसको उड़ा दिया, एक साथ सबको शूट कर दिया, एक साथ सबको जला दिया, पॉइजनस जहरीली गैसेस उस रूम में डाल दी, उस गैस में बेचारे लोग तड़प तड़प के मर गए जूस। तो इस तरीके की भयानक हरकतें करी हैं हिटलर महाशय ने। ओके, तो ये उस ज़माने की कहानी है। अब जो बच गए, जो मर गए, जिनका होलोकॉस्ट हो गया, ठीक है। अब इतना सबको मार रहा था, हिटलर ने मना ही कर दिया कि जूस रहेंगे नहीं यहाँ पे, तो वो लोग यहाँ से जब चले गए तो कहाँ जाएं, जो जूस थे वो कहाँ जाए, बचे कुचे जूस। तो वो इस तरीके से बेचारे भटक रहे थे, कोई दूसरी कंट्री उनको एक्सेप्ट नहीं कर रही थी, उनका घर परिवार लोग सब मर गए, पैसा घर सब वहीं जर्मनी में छूट गया। तो उनका दुख और उनकी जो तकलीफ़ है वो यहाँ पे इस पोम में हमारे पोएट ने आज एक्सप्लेन करी है। खुद हमारे पोएट जर्मन जू थे, वो और उनकी वाइफ किस तरीके से जर्मनी से बच निकले और रिफ्यूजी की तरह भटके, कई साल भटके। तो खुद पोएट अपनी और अपनी वाइफ की जो कहानी है एक दुख भरे गाने के थ्रू पोम में, इस पोम में आज हमें बताना चाहते हैं और बताने वाले हैं कि क्या उस वक्त हालत थी और क्या हमारे साथ ट्रीटमेंट, क्या बर्ताव किया गया जर्मनी के लोगों द्वारा और हिटलर द्वारा स्पेशली।
So let's begin with the poem. Say this city has 10 million souls. Say this city has 10 million souls. Some are living in mansions, some are living in holes. Yet there's no place for us, my dear. Yet there is no place for us. तो अब जो पोएट है, ये जो सारे, ये जो पूरा दुख भरा गाना गा के किसको सुना रहे हैं? किसी एक अपने ऐसे फ्रेंड को या अपने किसी एक ऐसे इंसान को जो जिससे वो काफ़ी कनेक्टेड है, जिससे आज वो अपने दिल की ये बात, दुख, पीड़ा शेयर कर रहे हैं, और जिससे वो कर रहे हैं वो खुद भी जर्मन ज्यू ही है, यानी वो खुद भी यहूदी है हमारे पोएट की तरह, तो वो उनकी तकलीफ को समझ पा रहा है। तो पोएट उस इंसान से कहते हैं कि कहो ये जो सिटी है जर्मनी, ये जो जगह है, कंट्री है जर्मनी, यहाँ 10 मिलियन सोल्स रहती हैं, यहाँ 10 मिलियन सोल यानी लोग रहते हैं, पीपल। कुछ लोग बड़े-बड़े मैंशंस, महलों में रहते हैं यहाँ पे, and some are living in holes, और यहाँ पे जो कुछ लोग हैं होल्स यानी छोटे-छोटे स्लम एरिया, झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं। Yet there is no place for us my dear, there is no place for us. फिर भी मेरे प्यारे दोस्त, my dear यानी जिससे वो ये चीज़ कह रहे हैं, अपने जू फ्रेंड से, यहूदी दोस्त से कह रहे हैं, फिर भी 10 मिलियन लोग रहते हैं, कुछ महलों में रह रहे हैं, कुछ झुग्गियों में रह रहे हैं, पर सब रह रहे हैं। फिर भी मेरे दोस्त, हम जर्मन जूस के लिए, हम यहूदी लोगों के लिए यहाँ पर इनके पास कोई जगह नहीं है, हमें निकाल रहे हैं ये लोग यहाँ से। Once we had a country and we thought it fair. पहले कभी हमारी कोई कंट्री, जर्मनी हमारी कंट्री हुआ करती थी और हमें लगता था कि वो फेयर है, ये कंट्री हमारे लिए सेफ है, हमारे लिए बहुत अच्छी है, लेकिन इन लोगों ने क्या किया, हमें मार डाला, हमारे लोगों को मार डाला, हमारी सेफ्टी हमसे छीन ली, हमारे राइट्स, हमारे हक हमसे छीन लिया, आज हमें निकाल रहे हैं हमारी कंट्री से बाहर। Look in the atlas and you will find it there. We can not go there now my dear, we can not go there. आज अगर आप एटलस में देखोगे, वो अपने फ्रेंड से बोलते हैं, एटलस में यानी मैप में देखो, आज भी वो कंट्री जर्मनी उस मैप में है, लेकिन हम यहूदी लोग, हम जूस जो हैं, वहाँ अब नहीं जा सकते मेरे दोस्त, वहाँ अब वापस नहीं जा सकते जहाँ हमारा घर परिवार सब कुछ था, हम वहाँ नहीं जा सकते। इस तरीके से बेचारे भटकते थे अपने सामानों और बच्चों के साथ वो लोग उस time. In the village churchyard there grows an old yew. Every spring it blossoms anew. Old passports can do that, my dear. Old passports can't do that. अब यू क्या होता है? A tree which has red berry like fruits. एक ऐसा पेड़ जिसमें इस तरीके से छोटे बेरी जैसे फ्रूट्स उगते हैं, उसे हम यू कहते हैं, वाई ई डब्ल्यू। चर्च यार्ड क्या होता है? चर्च के बाहर जो छोटा सा गार्डन होता है जहाँ इस तरीके के छोटे-छोटे बेरी जैसे यू के प्लांट्स, ट्रीज ग्रो होते हैं, उसे हम चर्च यार्ड कहते हैं।
तो पोएट कहते हैं कि जो विलेज का जो चर्च यार्ड था जहाँ ये लोग रहते थे, वहाँ विलेज, उस ज़माने में जो छोटा सा विलेज था, वहाँ चर्च के बाहर जो छोटा सा गार्डन था, वहाँ पे यू नाम का पेड़ ग्रो होता है। Every spring it blossoms anew. और हर साल जब स्प्रिंग सीजन आता था तो ये जो यू है ये अपने पुराने पत्ते शेड करके गिरा के, पीले गंदे पत्ते गिरा के एक नया पेड़ में ब्लॉसम यानी उग जाता था, खिलता था, एक नए पेड़ में हर साल नया उगता था। तो यहाँ इन टू लाइंस में पोएट अपनी जो रिफ्यूजीज़ की कंडीशन थी उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं और यू ट्री से कंपेयर कर रहे हैं। कहते हैं जैसे हर साल यू पेड़ जो है, यू पेड़ जो है वो नया हो जाता था, उसमें नए पेड़ आते थे, नए फ्रूट्स लगते थे इस तरीके से रेड कलर के। रिफ्यूजीज़ की लाइफ नहीं थी। रिफ्यूजीज़ की लाइफ में कोई न्यूनेस, कोई नयापन, कोई पॉजिटिव चेंज नहीं आया। उनकी ज़िंदगी वैसे ही बर्बाद की बर्बाद रह गई। Old passports can't do that my dear, old passports can't do that. जैसे पुराने पासपोर्ट जो होते हैं, इनके पासपोर्ट्स क्या हो गए थे पुराने, यानी हिटलर ने इनके पासपोर्ट्स जूस के खारिज कर दिए थे कि अब तुम्हारे पासपोर्ट्स किसी काम के नहीं है, तुम जर्मनी के अब नागरिक सिटीजन नहीं हो। तो जैसे पुराने पासपोर्ट से नए पासपोर्ट बन जाते हैं, रिन्यू हो जाते हैं, वैसे रिफ्यूजीज़ की लाइफ कोई रिन्यू नहीं हो रही थी। उनकी लाइफ ओल्ड पासपोर्ट की जैसे वैलिडिटी ख़त्म, आइडेंटिटी ख़त्म, वैसे इनकी भी हिटलर ने जर्मनी से आइडेंटिटी ख़त्म कर दी। The consul banged the table and said, if you have got no passport, you're officially dead. But we are still alive, my dear. We, but we are still alive. अब कौंसल क्या होता है? अ गवर्नमेंट ऑफिशियल। जो कौंसल यानी जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल होते हैं, बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस होते हैं, बड़े ऑफिसर्स होते हैं, जो शायद इन लोगों की मदद करते, जिनसे इन लोगों को उम्मीद भी थी कि ठीक है कौंसल के लोग हमारी मदद करेंगे। जब यहूदी लोग कौंसल के पास, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के पास गए कि भाई हमारी मदद करो, पासपोर्ट्स हमारे चल नहीं रहे, हम कहीं जा नहीं सकते, कहीं आ नहीं सकते, तुमने जर्मनी का हमें सिटीज़न छोड़ा ही नहीं, बंद कर दिया, तो हम कहीं और भी जाना चाह रहे हैं किसी दूसरी कंट्री में, तो वहाँ कैसे जाएंगे? तो उसने अपना टेबल को बैंग किया गुस्से में, एंगर में, यूं टेबल पे मुक्का मारते हुए कहा, if you have got no passports you are officially dead. अगर तुम्हारे पास कोई पासपोर्ट नहीं है, तुम्हारा पासपोर्ट खारिज कर दिया है, मतलब तुम ऑफिशियली डेड हो, तुम मर चुके हो। क्योंकि एक मरे हुए व्यक्ति का कोई पासपोर्ट नहीं होता, तो इनको मरा हुआ घोषित कर दिया इन लोगों ने, जर्मन्स ने। और वो बोलता है बेचारा, but we are still alive, पर हम तो अभी भी जिंदा है मेरे दोस्त, हम अभी भी जिंदा हैं, हमारे पासपोर्ट डेड कर दिए, हम किसी दूसरी कंट्री नहीं जा सकते। जो कौंसल जिसके पास हमें मदद की उम्मीद थी, वो टेबल पे मुक्के मार रहा है, टेबल तोड़ रहा है इस तरीके से, और कह रहा है जाओ यहाँ से, तुम ऑफिशियली डेड हो, तुम्हारा पासपोर्ट ख़त्म, नो आइडेंटिटी तुम जूस की।
Came to a public meeting, the speaker got up and said, If we let them in, they will steal our daily bread. He was talking of you and me, my dear. He was talking of you and me. फिर पोएट बताते हैं कि मैं फिर एक पब्लिक मीटिंग में गया जहाँ पे मीटिंग चल रही थी कि भाई जर्मन जूस को अंदर रखें नहीं रखें, इसी टॉपिक पे मीटिंग चल रही थी। तो जो मीटिंग कंडक्ट कर रहा था, जो उसका हेड था मीटिंग का, जो स्पीकर था, वो खड़ा हुआ और वो बोलता है if we let them in, अगर हम इन्हें देम, सोचो उन्होंने जर्मन लोगों ने ज्यूस को क्या बोल दिया, देम, यानी उनको डिटैच कर दिया, यानी उनको पराया कर दिया कंट्री से कि अगर हम इन लोगों को let them इन, अगर कंट्री में रहने की परमिशन देंगे तो ये हमारी रोजी रोटी चुरा लेंगे, यानी अगर ये लोग यहाँ रहेंगे तो इन लोगों को जॉब्स देनी पड़ेगी, नौकरी देनी पड़ेगी, इन लोगों से अपनी हर चीज़ शेयर करनी पड़ेगी। भाई जैसी नौकरी हम कर रहे हैं वैसी ये भी करेंगे, जो खाना अच्छा अच्छा हम खा रहे हैं ये भी खाएंगे, तो ये लोग हम हमसे हमारी नौकरियां भी छीन लेंगे। हमारे बच्चे अगर अच्छे स्कूल में पढ़ेंगे तो इनके बच्चों को भी पढ़वाना पड़ेगा, हो सकता है इनके बच्चों के मार्क्स अच्छे आ जाएं तो उनको एडमिशन मिले और हम जर्मन्स को एडमिशन, हमारे बच्चों को एडमिशन ना मिले। तो कहने का मतलब था यहाँ पे उस स्पीकर का कि अगर हम इनको रहने की इजाज़त देंगे तो ये हमारी जॉब्स छीन लेंगे, हमें इन लोगों के साथ हर चीज़ शेयर करनी पड़ेगी, ये साले हमारी रोज़ी रोटी छीन लेंगे। इस तरीके से देम करके इम्पर्सनल बिहेवियर उस स्पीकर ने, जर्मन स्पीकर ने इन जर्मन जूस के साथ दिखाया। तो पोएट यहाँ कहते हैं मेरे दोस्त वो तुम्हारी और मेरी बात कर रहे थे, he was talking of you and me, यानी हम इनकी जॉब्स चुरा लेंगे, यानी वो मीटिंग में लोग हमारी तुम्हारी बात कर रहे थे, यानी मैं भी जर्मन जू तुम भी जर्मन जू, तो हमारी बात कर रहे थे, हम क्यों किसी की नौकरी चुराएंगे, लेकिन अगर हम कहीं रहेंगे तो भाई जॉब तो करेंगे ना। Thought I heard the thunder rumbling in the sky, it was Hitler over Europe saying they must die. We were in his mind, my dear, we were in his mind. Rumbling का मतलब क्या होता है? A continuous deep sound, एक ऐसी भारी आवाज़ जो कंटिन्यूसली आ रही है। तो जो हिटलर, अब जो हिटलर था वो ये था, he was the Hitler. अगर हिटलर नहीं देखा तो इसकी फोटो देख लो। पोएट बोलता है कि हिटलर ने ऐसा लग रहा कि लग रहा था कि आसमान में थंडर हो रही है, बादल गरज रहे हैं, गड़गड़ाहट हो रही है, लेकिन वो बादल रंबल होने की, गड़गड़ाने की कंटिन्यूस साउंड नहीं था, वो हिटलर की आवाज़ थी जो पूरे यूरोप पे राज करके बैठा था और वो अनाउंसमेंट्स कर रहा था, रोडों पे जाके रैलियां निकाल रहा था, they must die, इन दे मतलब इन जू लोगों को, इन यहूदी लोगों को मरना होगा। यानी उसने डर फैला दिया था और उसने किया भी था, उसने होलोकॉस्ट किया था।
होलोकॉस्ट यानी जितने भी जूस नहीं जा रहे थे, मान नहीं रहे थे जर्मनी छोड़ने के लिए, उनको एक साथ कॉन्सेंट्रेशन कैंप में बन के उड़ा दिया, बम लगा दिया, सबको गोलियों से उड़ा दिया। मतलब बेकसूर लोगों को एक साथ करोड़ों, मतलब करोड़ों तो नहीं ऑब्वियसली बोल सकते, हजारों लोगों को उसने मार दिया एक साथ। तो जो हिटलर का जो आवाज़ थी वो उस गरजते हुए बादल की तरह थी कि इनको मरना होगा, इन यहूदी लोगों को। और उसका जो डर था होलोकॉस्ट का कि सबको ग्रुप में मार दो एक साथ, सब यहूदी लोगों को, सब जूस को एक साथ, वो दहशत की तरह, डर की तरह पूरी इन्वायरमेंट में फैल गया था। तो पोएट कहते हैं अपने दोस्त से, we were in his mind dear, we were in his mind. हम उसके दिमाग पे बैठ चुके थे मेरे दोस्त, हम उसके दिमाग पे बैठ चुके थे हिटलर के कि वो अब हमें ख़त्म करके ही सांस लेगा, हमें मार डालकर ही वो सांस लेगा। Saw a poodle in a jacket fastened with a pin. Saw a door opened and a cat let in. But they weren't German Jews, my dear. They were, but they weren't German Jews. Poodle क्या होता है? A kind of dog, एक, एक तरीके का डॉग होता है पूडल। तो पोएट कहते हैं कि मैंने वहाँ पे एक पूडल, एक डॉग को देखा वहाँ पे, उन जर्मनी के लोगों ने उसको ठंड में जैकेट वैकेट पहना के उसको यहाँ पिन कर दिया ताकि उसका जैकेट खुले ना। फिर मैंने देखा कि एक कैट, एक बिल्ली इधर उधर भटक रही थी और जर्मनी के लोगों ने अपने घर के दरवाजे खोले कि आओ आओ ठंड है अंदर आ जाओ। But they were in German Jews. तो पोएट कहते हैं कि हमारी सिचुएशन इतनी बर्बाद, इतनी ख़राब हो गई थी कि एनिमल्स, जानवरों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस, एक डॉग और कैट को इम्पोर्टेंस मिल रही थी, हम इंसानों को उन्होंने इम्पोर्टेंस नहीं दी, हमें मार रहे थे वो लोग। तो उस डॉग और उस कैट के साथ इसीलिए अच्छा बिहेवियर हुआ, बिहेवियर किया उन लोगों ने मेरे दोस्त, क्योंकि वो जर्मन के जूज नहीं थे, यानी जर्मनी में रहने वाले यहूदी नहीं थे, तभी तो उन एनिमल्स के साथ भी अच्छे से ट्रीट किया। और हम जर्मन जूस थे और इंसान होते हुए भी हमें उन्होंने एनिमल्स की तरह उन जर्मनी के लोगों ने ट्रीट किया। Went down the harbour and stood upon the quay, saw the fish swimming as if they were free. Only 10 feet away, my dear, only 10 feet away. अब ये जो वर्ड है, आप बोलोगे क्वे लिखा है, लेकिन इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो होता है की। हार्बर का मीनिंग देखते हैं सबसे पहले। हार्बर का मीनिंग होता है an area on the coast where ships are parked. तो पानी के पास कोने में, कोस्ट में एक वो एरिया है जहाँ पे सारी शिप्स को पार्क किया जाता है, मूर करके, यानी बांध के, ताकि शिप्स और बोट्स बह ना जाए। तो ये जो एरिया है इसको हार्बर बोलते हैं, जहाँ पे शिप्स को पार्क किया जाता है। की क्या होता है? A platform where boats come in to come in to load and unload goods. यानी मान लो जैसे ये सी है, तो यहाँ पे जो ये मान लो सी है, तो यहाँ पे जो एक प्लेटफॉर्म बनाया जाता है कि, कि जो बोट है वो आएगी यहाँ पे और अपना जो गुड्स यानी जो भी सामान लोड करके आएगी दूसरी कंट्री से, वो इस जगह पे अनलोड करेगी या यहाँ से गुड्स को, सामानों को लोड करेगी। तो इस जगह को, ये जो ये, ये जो ये जगह है इसको बोलते हैं की। ओके, तो पोएट कहते हैं कि मैं एक हार्बर पे गया, वहाँ जाके खड़ा हुआ और एक की पे जाके, मतलब एक हार्बर एरिया गया और की पे जाके खड़ा हुआ, यानी इस जगह पे आके, यानी पोएट इस जगह पे जाके खड़े हुए। उन्होंने देखा कि जो नीचे पानी में फिशेस स्विम कर रही हैं, तैर रही हैं, वो फ्रीली बहुत आज़ादी के साथ स्विम कर रही है। पोएट कहते हैं जितनी ये मछलियाँ जानवर होके, एक एनिमल होके फ्रीली स्विम कर पा रही थी, खुली सांस ले सकती थी, मैं नहीं ले सकता था। क्यों? क्योंकि मैं एक जर्मन जू था। जस्ट because मैं एक जर्मन जू यहूदी हूँ, इसलिए मैं, मैं खुली सांस में, खुली हवा में सांस नहीं ले सकता था। ओनली टेन फीट अवे, ये मछलियाँ मुझसे सिर्फ दस फीट की दूरी पर थी, मैं उनको देख सकता था, वो फ्रीली स्विम कर रही थी, लेकिन मैं नहीं कर सकता था। ओ my dear, only ten feet away. तो अपने दोस्त को कहते हैं सिर्फ दस फीट दूर थी मेरे दोस्त, सिर्फ दस फीट दूर, यानी उसी ज़मीन पे दस फीट दूर मछलियाँ फ्रीली स्विम कर सकती थी बीइंग एन एनिमल, लेकिन मैं इंसान होके उसी खुली हवा में फ्रीली उनके जैसा सांस नहीं ले सकता था, क्योंकि मैं जर्मन जू था मेरे दोस्त, इसीलिए मेरे साथ ऐसा बिहेवियर किया जा रहा था। Walked through a wood, saw the birds in the trees. They had no politicians and sang at their ease. They weren't the human race, my dear, they weren't the human race. Wood का मतलब क्या है यहाँ पे? यहाँ पे वुड का मतलब है फॉरेस्ट, यानी जंगल। तो पोएट कहते हैं कि मैं एक फॉरेस्ट, एक जंगल में वॉक कर रहा था, वहाँ पर मैंने पेड़ों पे बैठी चिड़ियाओं को, बर्ड्स को देखा। बड़े, जहाँ उन चिड़ियाओं को मन कर रहा था, जिस ट्री पे मन कर रहा था, वहाँ बैठी हुई थी, सिंगिंग कर रही थी, गाना गा रही थी फ्रीली। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कोई पॉलिटिशियन नहीं था ना उनकी लाइफ को बर्बाद करने के लिए, उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए। इसीलिए जो बर्ड्स थी वो ईज, यानी बड़ी ईजीली, कंफर्टेबली खुली हवा में उड़ रही थी, जिस पेड़ पे मन कर रहा था वहाँ बैठ रही थी और अपने गाने गा रही थी, अपनी ज़िंदगी को इंजॉय कर रही थी। तो वो क्योंकि कोई पॉलिटिशियन, कोई जर्मन वहाँ पे नहीं था ना उनको परेशान करने के लिए, उनकी लाइफ को हेल बनाने के लिए, यानी कि नर्क जैसा बनाने के लिए। क्यों उन, क्यों इतना अच्छा बिहेवियर हो रहा था उन बर्ड्स के साथ? क्योंकि मेरे दोस्त वो इंसान नहीं थे, ह्यूमन रेस में नहीं आती ना वो, क्योंकि वो जानवर है, वो एनिमल है, लेकिन जर्मन की है ना भाई, इस क्योंकि वो इंसान नहीं है, भले जर्मन है, लेकिन उनके साथ बिहेवियर अच्छा होगा। लेकिन हम जर्मन जूस थे तो हमारे साथ एनिमल से भी बदतर, वर्स्ट बिहेव किया जाएगा, सुलूक किया जाएगा।
Dreamed, dreamed I saw a building with a thousand floors, a thousand windows and a thousand doors. Not one of them was ours, my dear, not one of them was ours. तो पोएट कहते हैं मैंने एक सपना देखा दोस्त, और सपने में देखा कि एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है जिसमें हज़ारों फ्लोर्स हैं, हज़ारों फ्लोर्स हैं वहाँ पे, हज़ारों खिड़कियाँ हैं वहाँ पे और हज़ारों दरवाजे हैं उस बड़ी सी बिल्डिंग में, मैंने सपने में देखा। लेकिन उन हज़ारों दरवाज़ों, खिड़कियों, डोर्स में और फ्लोर्स पे एक भी कमरा, एक भी कमरा was not ours, not one of them was ours. उसमें से एक भी कमरा हम जर्मन जूस के लिए नहीं था। जहाँ हज़ारों खिड़की दरवाजे कमरे हैं वहाँ पे एक भी कमरा जर्मन जूस के लिए नहीं था मेरे दोस्त, एक भी कमरा जर्मन जूस के लिए नहीं था। यानी हम लोग उनकी आंखों में खटकने लगे थे। Went down to the station to catch the express, asked for 2 tickets to happiness, but every coach was full, my dear, every coach was full. तो अब पोएट कहते हैं कि फिर मैं और मेरी वाइफ हम लोग रेलवे स्टेशन गए एक एक्सप्रेस पकड़ने के लिए। हमने सोचा कि चलो एक ट्रेन पकड़ लेते हैं, यहाँ से कहीं चले जाते हैं मैं और मेरी wife. Asked for 2 tickets to happiness, हमने सोचा, हमने 2 टिकट्स ली, बोल, पोएट कहते हैं मैंने 2 टिकट्स ली, एक अपने लिए और अपनी वाइफ के लिए। सोचा एक ट्रेन में बैठ के कहीं ऐसी जगह चले जाएंगे जहाँ पे हमें हैप्पीनेस मिलेगी, जहाँ पे हम फ्रीली अपनी ज़िंदगी सुकून से पीसफुली अपनी लाइफ जी सकते हैं। हमने सोचा ट्रेन स्टेशन पे जाते हैं, टिकट खरीदते हैं दो, और हैप्पीनेस की तरफ, खुशी की तरफ किसी ऐसी जगह चले जाते हैं जहाँ पे ये मार धाड़ वायलेंस नहीं है और वहाँ हम सुकून से अपनी लाइफ व्यतीत कर सकते हैं, जी सकते हैं। लेकिन every coach was full my dear, every coach was full. Germans ने हम लोगों के लिए टिकट्स ओवर प्राइस्ड, महंगी सी महंगी कर दी, इतनी महंगी टिकट कर दी कि हम लोग अफोर्ड ही नहीं कर पाए। और हर कोच, ट्रेन का हर कंपार्टमेंट जो था वो फुल था, भरा हुआ था, सिर्फ जर्मन्स आ सकते थे, हमें ट्रेन में बैठने की परमिशन तक नहीं थी। तो बताओ हम कहाँ से जाएंगे? तुमने ट्रेन बंद कर दी हमारे लिए, तुमने हमारे पासपोर्ट्स खारिज कर दिए, हमारी आइडेंटिटी, हमारा घर परिवार सब खरीद ली, ख-, ख़त्म कर दिया, सब बर्बाद कर दिया। हमें बोल रहे हो यहाँ से जाओ, तो जाएं तो जाएं कैसे, और जाएं तो जाएं कहाँ? जो यहाँ रह रहे हैं तो हमें मार रहे हो, होलोकॉस्ट कर रहे हो, हमें बेदर्दी की मौत दे रहे हो हमें, तो हमारी लाइफ तो, रिफ्यूजीज़ की लाइफ तो हेल बन गई, बर्बाद हो गई भाई उनकी life. Stood on a great plain in the falling snow, 10,000 soldiers marched to and fro, looking for you and me, my dear, looking for you and me.
पोएट कहते हैं फिर मैं एक ग्रेट प्लेन, एक बड़े से मैदान में खड़ा हुआ, वहाँ पे फॉलिंग स्नो यानी वहाँ पे स्नोफॉल हो रहा था। मैंने देखा दस हज़ार सोल्जर्स, इस तरीके से दस हज़ार सोल्जर्स मार्च कर रहे थे, यानी कि वॉक कर रहे थे to and fro. To and fro का मतलब इधर जा रहे थे फिर उधर जा रहे थे, इधर जा रहे थे, इस तरीके से पूरे वहाँ के जर्मनी के सोल्जर्स। क्यों कर रहे थे वो लोग ऐसे? Looking for you and me my dear, looking for you and me. वो लोग तुम्हें और मुझे ढूंढ रहे थे, यानी वो हम यहूदियों को ढूंढ रहे थे कि ढूंढ ढूंढ के पकड़ पकड़ के इनको मारो और यहाँ से उनकी लाश जानी चाहिए, उनकी डेड बॉडी जानी चाहिए। यानी हम हमारा सब कुछ ख़त्म कर लिया, अब कहाँ जाएं? तो छुपने की भी जगह नहीं है, क्योंकि हर जगह सोल्जर्स ढूंढ रहे हैं, घूम रहे हैं हमें ढूंढने के लिए, ताकि हमें पकड़ पकड़ के ये लोग मारे और हमें ख़त्म कर दे, हमारी लाइफ को ख़त्म कर दे। इनका सर्वाइवल मतलब जीती जागती मौत आ गई थी इन रिफ्यूजीज़ के लिए उस टाइम पे। तो बस इस पोम के थ्रू जो हमारे पोएट हैं वो जर्मन जूस यानी जर्मनी में रहने वाले जो यहूदी लोग थे, उनका दर्द, उनका पेन, उन्होंने क्या सफ़र किया है उस टाइम पे, उसे एक्सप्रेस किया है। समरी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ कि ये पोम किस बारे में है। ये पोम उस ज़माने के बारे में है जब जर्मनी में हिटलर का राज हुआ करता था। हिटलर ने डिसाइड किया था कि पूरी जर्मनी में प्योर जर्मन्स ही रहेंगे, यानी सिर्फ जो प्योर जर्मनी के बॉर्न एंड ब्रॉटअप लोग हैं, जर्मन्स जो हैं वो रहेंगे, क्योंकि उस वक्त जर्मनीज के साथ ज्यूज़ भी रहते थे, यानी जर्मनी में रहने वाले यहूदी लोग भी रहते थे। हिटलर ने कहा कि सिर्फ जर्मन्स ही रहेंगे और ये ज्यूज़ यहाँ नहीं रहेंगे, इसीलिए उसने ये ऐलान कर दिया कि सब ज्यूज़ को निकाल बाहर फेंको जर्मनी के बाहर। कुछ ज्यूज़ चले गए और कुछ ज्यूज़ जो नहीं जाना चाहते थे, क्योंकि उनका घर बार सब कुछ यहीं जर्मनी में था, उन, उनकी पूरी ज़िंदगी यहाँ जर्मनी में थी, जो नहीं जाना चाहते थे उनको हिटलर ने उनका होलोकॉस्ट करा दिया, यानी उनको एक बड़े से कंसंट्रेशन कैंप में बंद करके सबको अंदर ढूस के बंद कर दिया, लिटरली पैक कर दिया और अंदर उनको एक साथ आग लगा दी, ब्लास्ट कर दिया जिंदा लोगों को। उन उनके उन कैंप्स में पॉइजनस गैस डाल दी ताकि वो लोग जहरीली गैस ब्रीद इन करके तड़प तड़प के उनकी डेथ हो जाए। तो इस तरीके का बहुत बुरा व्यवहार हुआ। अब इस इतना सब कुछ हो गया तो जो ज्यूज़, जो बचे कुचे जो यहूदी लोग थे वो डर गए, तो वो कहाँ जाएं? जर्मनी के हिटलर ने उनको निकाल बाहर फेंका, कोई दूसरी कंट्री उनको एक्सेप्ट नहीं कर रही थी अपने कंट्री में रहने के लिए, तो ये बेचारे कहाँ जाए? तो ये बेचारे बन गए रेफ्यूजीज़। तो रेफ्यूजीज़ वो लोग होते हैं जिनको अपनी कंट्री के लोग एक्सेप्ट नहीं करते और दूसरी कंट्री के लोग भी उनको एक्सेप्ट नहीं करते, तो वो इधर उधर भटकते रहते हैं बेनाम लोगों की तरह। और ब्लूज़ यानी इन रेफ्यूजी लोगों का सैडनेस, दुख और पेन जो इस पोम के थ्रू हमारे पोएट ने बताई है।
हमारे जो पोएट हैं refugee blues के, the poem Refugee Blues by Wystan Hugh Auden, तो जो हमारे पोएट हैं ये खुद एक जर्मन ज्यू थे और इन्होंने अपनी वाइफ के साथ वहाँ से एस्केप किया था, यानी वहाँ से निकल भागे थे। और किस तरीके से उन्होंने और दूसरे ज्यूज़, दूसरे यहूदी लोगों ने वो दिक्कतें, वो तकलीफ़ें वहाँ सही थी, वो सब उन्होंने यहाँ पे आज डिस्क्राइब किया है इस पोम में। So let's begin with the poem. So the poem Refugee Blues जो हमारी पोम है, जिन्होंने, जिन्हें, जिसे वॉइस, वॉइस्टन ह्यूग ऑडन ने लिखा है, जो कि खुद एक जर्मन ज्यू थे, यहाँ से शुरू होती है कि जो स्पीकर है, जो हमारे पोएट है, वो डिस्क्राइब करते हैं कि कैसे जर्मनी की वो कंट्री कितनी पॉपुलस थी, कितने मिलियंस ऑफ लोग वहाँ रहते थे, डाइवर्स सिटी थी, यहाँ पे अलग अलग कम्युनिटी के लोग रहते थे और उस वक्त वो लोग वहाँ जर्मनी में ही रहते थे। Despite its size it appears to have no room for refugees. तो पोएट अपना दुख जाहिर करते हैं और कहते हैं कि इतना बड़ा साइज, इतनी बड़ी कंट्री है, यहाँ पे एक कमरा, एक छोटी सी जगह रेफ्यूजीज यानी ज्यूज के लिए नहीं मिली देने के लिए इन लोगों को, हम लोगों को इन, इन, इन लोगों ने निकाल बाहर फेंका। While the speaker and the refugees did indeed have a country of their own, of which they were proud, they can no longer live there, despite the fact that the country still exists and can be found on a map. तो पोएट कहते हैं, पोएट को यहाँ पे हम स्पीकर भी कहते हैं, तो बोलते हैं कि जो स्पीकर यानी जो हमारे पोएट थे और जो दूसरे रेफ्यूजीज, दूसरे जूस थे उस वक्त, उनकी सच में एक खुद की कंट्री थी और वो कंट्री थी जर्मनी। वो लोग वहीं पे पैदा हुए, वहीं पले बड़े और उस कंट्री में रहने के लिए वो लोग प्राउड थे, they were proud of Germany कि चलो ये कंट्री हमारे लिए अच्छी है, हम लोग यहाँ सेफ रहते हैं। लेकिन उन लोगों ने इन बेचारे जूस के, जर्मन जूस के सारे राइट्स, सारे हक छीन लिए और अब वो लोग वहाँ पे नहीं रह सकते क्योंकि हिटलर ने ये ऑर्डर निकाल दिया था। ऑल्सो बेचारे वो लोग दुख मनाते हैं ज्यूज और कहते हैं कि आज भी जर्मनी आपको मैप पे दिखेगी ये कंट्री, लेकिन हम वहाँ अब कभी नहीं जा सकते, हम अब वहाँ कभी नहीं जा सकते। The speaker then recounts a series of problems with officials or citizens of the country. फिर स्पीकर हमें बताते हैं कि किस तरीके से बिल्कुल लाइन से प्रॉब्लम्स और तकलीफ़ें हम लोगों के लिए शुरू हो गई, जो वहाँ के ऑफिशियल्स, बड़े-बड़े ऑफिसर्स थे, जिनके पास हम लोग मदद के लिए गए, जो दूसरे शहर के सिटीजन्स, दूसरे जर्मन्स थे जिनके पास हम मदद, मदद के लिए गए, उन लोगों ने हमें किस तरीके से धुतकारा। A consul, they report, tells them that they are officially dead if they don't have a passport. तो एक कौंसल के पास वो लोग गए, यानी एक बड़े ऑफिसर के पास गए अपनी प्रॉब्लम को लेके, तो उन्होंने बोला कि आप लोगों के जो पासपोर्ट हैं वो हिटलर ने खारिज कर दिए, यानी अब आप लोग के पासपोर्ट्स डेड हैं, आप लोग अब जर्मन के सिटीजन्स नहीं बचे हो।
और अगर आपका पासपोर्ट नहीं है यानी आपकी कोई आइडेंटिटी नहीं है, आप ऑफिशियली डेड हो यानी आपकी डेथ हो चुकी है, डजेंट मैटर आप अलाइव हो। तो इस तरीके के स्टेटमेंट्स देके उन लोगों को वहाँ से बेचारों को भगा दिया। Then in a public meeting one person says that Jews will disturb the economy of the country if we let them stay here. फिर एक पब्लिक मीटिंग में गए बेचारे जूज अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूँढने, तो वहाँ पे जो मीटिंग चल रही थी उसका जो मेन हेड स्पीकर था मीटिंग का, वो खड़ा हुआ और वो कहता है कि अगर हम इन यहूदी लोगों को, इन जूस को अपनी कंट्री में रहने की इजाज़त देंगे तो ये हमारी पूरी अर्थशास्त्र यानी जो हमारी पूरी इकनॉमी है उसको हमारी कंट्री के डिस्टर्ब कर देंगे, ये हमारी रोज़ी रोटी छीन लेंगे, क्योंकि ये हमारी जॉब्स छीन लेंगे, क्योंकि अगर ये यहाँ रहेंगे तो हमें इन्हें जॉब्स भी देनी पड़ेगी, पैसा डिवाइड हो जाएगा, तो हमारी इकोनॉमी डिस्टर्ब हो जाएगी इनकी वजह से। Meanwhile, the speaker reflects Hitler's genocidal threats are audible like thunder in the sky. और इन सब के बीच हिटलर खुद रोड्स पे निकलता था, प्रोपेगेंडा और पता नहीं क्या क्या मार्च करता था, यानी इधर से उधर रैलियां निकालता था, और उसकी जो आवाज़ थी वो आसमान में थंडर की तरह इन बेचारे जूस को सुनाई देती थी डर के मारे, क्योंकि हिटलर डर देता था जेनोसाइडल थ्रेट्स के। जेनोसाइडल यानी अगर तुम लोग यहाँ से नहीं निकले तो तुम सबको एक साथ उड़ा दूँगा या एक साथ गोली मार दूँगा, जो उसने किया भी था। दर्दनाक मौत दी थी उन, उस हिटलर ने इन जूस को। तो बेचारे डरते भी थे कि कैसे करें क्या करें, क्योंकि हिटलर खुद रोड्स पर है। Next, the speaker makes a series of comparisons between themselves and various animals. A dog in loving is lovingly dressed in a jacket and a cat welcomed through a door. The speaker argues that they are considered worthy of this treatment because they are not German Jews refugees. फिर जो स्पीकर हमारे जो पोएट हैं वो एक कंपैरिजन करते हैं इन रिफ्यूजीज़ के बीच में और एनिमल्स के बीच में, क्योंकि पोएट बताते हैं मैंने वहाँ पे एक पूडल नाम का एक डॉग देखा जिसको स्नोफॉल के वजह से, बर्फ़ गिरने की वजह से ठंड लग रही थी, तो जर्मनी के कुछ लोग आए, उसको जैकेट पहना के ठंड में उसको पिन कर दिया उसको यहाँ पे ताकि उसका जैकेट उतरे नहीं। एक कैट बेचारी भटक रही थी तो लोगों ने अपने घर के दरवाजे खोल दिए कि आओ आओ बाहर बहुत ठंड है। तो बेचारे पोएट कहते हैं कि हम लोगों की कंडीशन जानवरों से भी बदतर हो गई थी कि लोग डॉग्स एंड कैट्स को अपने घर में ठंड से बचा रहे थे और हम, क्योंकि उनको वो ट्रीटमेंट इसलिए दिया जा रहा था क्योंकि वो एनिमल्स जर्मन जूज नहीं थे ना, हम यहूदी थे, इसलिए हमें जानवरों से भी बदतर हमारे साथ सुलूक किया जा रहा था और ऐसा ट्रीटमेंट हमारे साथ उन लोगों ने किया। On trips to harbour and the woods, the speaker watches fish swimming nearby and birds singing in the trees, but says that they are afforded these freedoms because they are not Jews.
फिर पोएट कहते हैं कि मैं हार्बर गया, यानी समुद्र के किनारे वो जगह जहाँ पे शिप्स को पार्क करके रखते हैं। कहते हैं मैं वहाँ गया, मैंने अपने से दस फीट दूर देखा फिशेस, मछलियाँ स्विम कर रही थी फ्रीली, आज़ादी से, और दस फीट दूर मछलियाँ आज़ादी से तैर रही थी अपने पानी में, और यहीं दस फीट पीछे मैं खड़ा हूँ, मैं एक रिफ्यूजी बन गया हूँ, मैं खुली हवा में फ्रीली सांस नहीं ले सकता। फिर पोएट घूमते घूमते भटकते भटकते वुड्स यानी फॉरेस्ट, जंगल की तरफ पहुँचे, देखा सारी बर्ड, सारे पक्षी उड़ रहे हैं, गाना गा रहे हैं फ्रीली, लेकिन वो वो फ्रीडम हमें नहीं मिल पा रही। क्यों? क्योंकि हम जर्मन जूज हैं। तो पोएट कहते हैं क्योंकि इन बर्ड्स और इन फिश के साथ इस जर्मनी के पॉलिटिशियंस, नेता नहीं है ना, इनकी ज़िंदगी को हेल करने के लिए, इनकी ज़िंदगी को नर्क बनाने के लिए, क्योंकि पॉलिटिशियंस, ऑफिशियल्स और हिटलर ने तो हमारी लाइफ को हेल बना के रख दिया है। The speaker then recalls a dream about wandering in a huge building full of doors but having ownership over none of it. फिर स्पीकर को, फिर स्पीकर बताते कि मैंने एक ड्रीम देखी है कि जहाँ पे एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, जहाँ पे हज़ारों दरवाजे, खिड़कियाँ, कमरे हैं, लेकिन उनमें से एक कमरा भी हम जर्मन जूस के लिए नहीं है, हम लोगों के लिए कमरा भी नहीं है इनके पास, हमें निकाल बाहर फेंक रहे हैं। Finally, the speaker describes a plain full of thousands of soldiers marching under falling snow, all of them looking for people like the speaker and the other German Jews. फिर आखिरी में स्पीकर बताते हैं कि मैं एक प्लेन यानी खुले मैदान पे खड़ा हुआ जहाँ पे हज़ारों सोल्जर्स मार्च कर रहे थे, यानी इधर से उधर, इधर से उधर जा रहे थे। और वो लोग क्यों जा रहे थे? क्योंकि वो ढूंढ रहे थे जर्मन जूस को, क्योंकि उनको ऑर्डर दे दिया था हिटलर ने कि ढूंढ ढूंढ के, पकड़ पकड़ के जर्मन जूस को मारो और निकाल बाहर फेंको हमारी कंट्री के। तो ये हालत हो गई थी कि पासपोर्ट डेड कर दिया। स्पीकर स्पीकर ने बोला कि चलो मैं ट्रेन में गया कि चलो दो टिकट खरीद लेता हूँ, एक अपने और अपनी वाइफ के लिए, कहीं ऐसी जगह चले जाएंगे कि भाई वहाँ पे जाके सुखी से अपनी ज़िंदगी जिएंगे, हैप्पीली जिएंगे। लेकिन ट्रेन में हर कंपार्टमेंट, हर कोच फुल था जर्मन के लोगों से, ज्यूज़ को अलाउड नहीं था कि आप आ सकते हो। और आ भी गए तो टिकट्स का प्राइस इतना हैवी रख दिया, इतना महंगा कर दिया कि ज्यूज़ वो अफोर्ड ही नहीं कर पा रहे थे। तो ये कंडीशन कर दी, ट्रेन में वो जा नहीं सकते, पासपोर्ट उनके खारिज कर दी, कोई दूसरी कंट्री उनको एक्सेप्ट नहीं कर रही, ऑफिशियल्स पॉलिटिशियंस को हेल्प नहीं कर रहा, सड़कों पे निकल रहे हैं तो उनको ढूंढ ढूंढ के सोल्जर्स मार रहे हैं, ये हालत हो गई थी। तो बेचारे रिफ्यूजीज़ का जो पेन, जो दर्द है, वो इस पोम के थ्रू आज आपको यहाँ पे बताया गया। And now let's discuss our important question and answers.
Question 1, the title Refugee Blues encapsulates the theme of the poem. Comment. सबसे पहले ये एनकैप्सुलेट्स का मीनिंग समझो। एनकैप्सुलेट मतलब किसी को समराइज करना, यानी किसी चीज़ का सार, आखिरी में जो निचोड़ निकालना उस बात का। तो क्वेश्चन है कि जो टाइटल है हमारी पोम का, जिसका नाम है refugee blues, वो पूरी पोम में जो थीम है उसका क्या सार निकाल रहा है, आखिरी में हमें क्या बताना चाहता है कि इस पूरी पोम की थीम आखिरी में सार ये निकल रहा है। So the answer is, the poem highlights the lost and horrible state of the German Jewish people who had to leave their homes and seek shelter in other countries due to the rise of Hitler. तो पोम में ये हाईलाइट करा के बताया गया है हम रीडर्स को कि किस तरीके से जो जर्मनी में रहने वाले ज्यूइश पीपल थे, यहूदी लोग थे, उन्होंने अपना सब कुछ लॉस्ट, सब कुछ खो दिया। उनकी हॉरिबल बेदर्दी की हालत हो गई थी उनकी, और उन लोगों को अपना घर परिवार सब कुछ छोड़ के किसी दूसरी कंट्री में शेल्टर यानी रहने की जगह सीख यानी सर्च करनी पड़ रही थी, ढूंढनी पड़ रही थी। और ये सब क्यों हुआ? क्योंकि हिटलर उस वक्त वहाँ पे रूल कर रहा था और उसकी वजह से ये सब हुआ। Blues in the title refers to the musical genre that originated at the end of the 19th century and has a sad melancholic tone, which is the tone of this poem, the sing of their suffering and pain. तो मेलनकॉलिक का मीनिंग पहले देखो। मेलनकॉलिक का मीनिंग होता है एक्सप्रेसिंग डिप्रेशन। कोई ऐसी चीज़ जो डिप्रेशन, सैडनेस एक्सप्रेस कर रही है उसको मेलनकॉलिक कहते हैं। तो जो आपके टाइटल में वर्ड है ब्लूज, इस ये एक म्यूजिकल जॉनरे बताता है जो कब ओरिजिनेट हुआ था, जो कब से शुरू हुआ था, जब 19वीं सदी का एंड हो रहा था तब ये स्टार्ट हुआ था। कि ब्लूज का मीनिंग होता है कि कोई ऐसा गाना जो काफ़ी सैड है और मेलनकॉलिक है, यानी इसको रीड करके डिप्रेशन, डिप्रेशन जैसा फील होता है। और यही मेलनकॉलिक टोन है हमारी पूरी पोम की, क्योंकि इसी पोम के थ्रू जो जर्मन जूस थे, जो रेफ्यूजी बन गए थे, भटक रहे थे इधर उधर, वो गा के अपना सफरिंग, अपना पेन और जो भी उन्होंने सहा है वो सब इसमें डिस्क्राइब कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हम रीडर्स के सामने दर्शा रहे हैं। Next, what is the poetic technique used by the poet to convey the plaintive theme of the poem? अब प्लेंटिव का मतलब क्या होता है? सैड, दुख से भरा। तो हमारे पोएट ने कौन सी पोएटिक टेक्निक यूज करी है हमारी पोम में जिससे जो सैड थीम है पोम की वो निखर के बाहर आ रही है कि वाकई पोम पढ़ के हमें उनका दुख दर्द फील हो पा रहा है कि उनको उस वक्त कैसा लग रहा होगा। So the answer is the technique used by the poem poet is a mix of blues and ballad. अब जो टेक्निक हमारे पोएट ने यूज़ करी है वो दो टेक्निक्स का मिक्सचर यूज़ किया है। पहली टेक्निक है ब्लूज यानी सैडनेस के सॉन्ग फॉर्म में, और बैलेड यानी नरेशन बाय सॉन्ग यानी सैडनेस शो करी है, और दूसरी ये सैडनेस शो करी है थ्रू बैलेड यानी गाना गा के अपना दर्द जाहिर की है। Poet had mix, has mixed the two together to bring out the main political situation which was prevalent at the time and which showed the pathetic condition of the refugee Jews, Jewish refugees who were homeless and lived in constant fear of death. तो पोएट ने इन दो टेक्निक्स को इसलिए मिक्स किया ताकि वो क्या निकाल के आ पाए कि उस वक्त क्या पॉलिटिकल सिचुएशन थी, प्रेवेलेंट थी, जो वहाँ पे एक्चुअली चल रही थी उस टाइम पे। और इससे हमें क्या दिखा कि जो ज्यूइश रेफ्यूजीज थी उनकी कितनी पथेटिक, कितनी वर्स्ट, बदतर हालत कंडीशन थी उस वक्त, क्योंकि वो होमलेस हो गए थे, उनका घर नहीं था, सर पे छत नहीं थी उन लोगों के, और कंटिन्यूसली हर एक सेकंड उनकी लाइफ का कांस्टेंट उनके डर भरा हुआ था मन में कि कब कोई आके हमें गोली मार जाएगा या हमें हमारी डेथ हो जाएगी। तो दो टेक्निक्स जो यूज़ हुई हैं वो है ब्लूज एंड बैलेड, यानी सैडनेस एंड जो भी नरेशन जो भी बताया गया है through a song. Next, what do the references of to the birds and animals made in the poem suggest? Poem में बर्ड्स का और एनिमल्स का रेफरेंस यानी कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, उससे आप क्या सजेस्ट करते हैं, यानी उससे आपको क्या समझ आता है? सो द आंसर है The references to the birds and the fish suggest that they have the freedom to live in their own without the fear. Even the dogs and cats are kept safe as they are not Jews. तो पोम में बताया है पोएट ने कि जो बर्ड्स हैं वो फ्रीली आसमान में उड़ रही थी, जो फिश थी वो फ्रीली पानी में स्विम कर रही थी, बारिश बर्फ गिर रही थी तो डॉग को जर्मनी के लोगों ने जैकेट पहना दिया, बर्फ गिर रही थी, कैट इधर उधर भटक रही थी तो कैट को सेफली उन्होंने अपने घर में एंटर कराया कि आप हमारे घर में आके रहो। तो पोएट यहाँ पे बता रहे हैं कि एनिमल्स की सिचुएशन अच्छी थी अगर कंपेयर करें तो जर्मनी जूस के रिफ्यूजीज से, कि रेफ्यूजीज की ज़िंदगी बदतर थी, जानवरों से भी बदतर थी, इसीलिए एग्जाम्पल उन्होंने दिया है यहाँ पे कि ये था उस वक्त वहाँ पे। Next, how does the poet juxtapose the human condition with the behaviour of the political class? अब जक्स्टापोज का मतलब समझो, जक्स्टापोज का मतलब होता है दो चीज़ों को कंपेयर करना और कंट्रास्ट करना। तो पोएट ने ह्यूमन कंडीशन जो थी उस वक्त जूस की, उसको कैसे कंपेयर किया है उस वक्त पॉलिटिकल क्लास से, यानी जब जर्मन जर्मनी के जो रहने वाले यहूदी लोग थे, ज्यूस थे, अपनी प्रॉब्लम को लेकर गए पॉलिटिकल लोगों के पास, ऑफिसर्स के पास, ऑफिशियल्स के पास, कौंसोल के पास, तो उन लोगों ने उन, उनकी मदद नहीं करी। तो कैसे इन दो चीज़ों को पोएट ने जक्स्टापोज किया, यानी कंपेयर करके सिचुएशन आपके सामने दर्शाई है।
आंसर है Jews were considered misfits for society just because Hitler has ordered that. जो ज्यूज थे, यहूदी लोग थे, उनको ये कंसिडर कर दिया, ये बता दिया गया कि ये हमारी सोसाइटी के लिए मिसफिट्स हैं, यानी ये लोग फिट नहीं है, परफेक्ट नहीं हमारी सोसाइटी के लिए, सही नहीं है, इनको निकालो बाहर। और क्यों? क्योंकि ये बस हिटलर ने ऑर्डर कर दिया था तो इसीलिए, बस कोई लॉजिकल रीजन नहीं था इसके पीछे। They were treated miserably by the entire Europe. पूरे यूरोप ने उनके साथ मिजरेबली, बेदर्दी से ट्रीट किया, मारा, रहने की जगह नहीं दी, घर छीन ली, जॉब छीन ली, बच्चों तक को मार दिया, सबको। Even the officials and political heads were not ready to help them. जो बड़े बड़े ऑफिसर्स थे, पॉलिटिकल हेड्स, नेता मंत्री थे, उन लोगों तक ने मना कर दिया, यानी कि हम आपकी हेल्प नहीं कर सकते, जाओ भगो यहाँ से। तो ये कंपेयर करके बताया कि बड़े नेता मंत्री जो मदद के लिए बैठे उन तक ने उनकी मदद नहीं करी। Next, how is the essence of the poem captured in the lines two tickets to happiness? अब आपकी पोम में एक लाइन यूज हुई है, टू टिकट्स टू हैप्पीनेस। इस लाइन में या इस फ्रेज में पोम ने, पोम का जो पूरा एसेंस है, जो मेन पोम की जो बात है, जो दिल पे छू रही है हमारे, वो कैसे बाहर निकल के आई है और इस पोम की जो लाइन का मीनिंग हमें मेन बताना है कि मीनिंग क्या है इसका, कि दो टिकट दे दो हैप्पीनेस की तरफ, ताकि हम ट्रेन में दो टिकट लें और कहाँ पहुँचे, उस शहर जहाँ हैप्पीनेस है, यहाँ पे मतलब बदसलूकी की ज़िंदगी ना जीनी पड़े। So the answer is the speaker and his lover are homeless now and they have no place to stay. जो स्पीकर यानी जो हमारी पोम के पोएट हैं वो और उनकी लवर यानी जो उनकी वाइफ है वो भी जूस थे, उनकी भी यही कंडीशन थी उस टाइम पे। अब वो लोग होमलेस हो गए, यानी जर्मनी वालों ने उनका घर छीन लिया है, अब उनके पास रहने की कोई जगह नहीं बची है। They grieve over their loss of home and their identity. वो किसका ग्रीव कर रहे हैं, किस चीज़ का दुख मना रहे हैं कि हमारा घर हमसे छूट गया, हमारी आइडेंटिटी, हमारी पहचान, हमारे पासपोर्ट हमसे छीन लिए गए हैं। The line shows hope that Jews can still run away from killings to a better future. इस लाइन से हमें ये समझ में आता है कि जो ज्यूज थे, जो यहूदी लोग थे, वो ऐसा लग रहा था भागना चाहते हैं यहाँ से और मरना नहीं चाहते, क्योंकि जर्मनी के लोग उनको किल कर रहे थे, उनकी हत्या करना चाहते थे। तो वो इन सब से कहीं दूर कहीं भाग के किसी एक बेटर फ्यूचर की तरफ जा सकते थे, एक ऐसी जगह जा सकते थे जहाँ हैप्पीनेस है, जहाँ खुशी है, जहाँ डर नहीं है मौत का। But tickets are overpriced and train compartments are full, leaving no space. तो हुआ ये था कि हमारी पोएट और उसकी जो वाइफ है, स्टेशन गए, ट्रेन पकड़ने, दो टिकट्स मांगी उन्होंने और क्या बोला, give two tickets for happiness, दो टिकट दो, और कहाँ की दो, किस जगह जाना है भाई, हैप्पीनेस, जहाँ खुशी, जहाँ ये मौत का खेल नहीं मचा हुआ है। तो लेकिन तब भी वहाँ जब ये लोग गए तो क्या हुआ, जो टिकट्स थी वो ओवर प्राइज्ड थी, बहुत महँगी टिकट्स उन लोगों ने कर दी जूस के लिए। और जो ट्रेन के जितने कंपार्टमेंट्स थे, जितने कोचेस थे, वो पूरे फुल थे जर्मनी के लोगों से, और इन बेचारों के लिए वहाँ भी कोई स्पेस, कोई जगह नहीं थी। The soldiers are hunting down Jews on Hitler's order. और जो सोल्जर्स थे, ट्रेन से जाने की जगह नहीं, पासपोर्ट बंद कर दिए, तो कहाँ जाएं? और सोल्जर्स ने क्या किए, सोल्जर्स इन बेचारे जूस को हंट कर रहे थे, यानी कि इनका शिकार कर रहे थे, ढूंढ ढूंढ के उस, उनको मारना चाहते थे। और ये सब क्यों कर रहे थे, क्योंकि हिटलर ने उनको ऑर्डर दिया हुआ था। तो ये उन बेचारों की कंडीशन थी। फर्स्ट क्वेश्चन, अब आपके सामने क्वेश्चन गिवन रहेगा और दिए रहेंगे फोर ऑप्शंस। इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है, आपको जो लगता है जो सबसे सही ऑप्शन है, उसे आपको करना है tick mark. Okay, so let's begin with our question number 1। Who is the poet of the poem Refugee Blues? तो जो आपकी पोम है जिसका नाम है refugee blues, उसके पोएट कौन है, यानी कि कवि कौन है, किसने पोएम को लिखा है। आपके सामने फोर ऑप्शंस गिवन है। Option number A Robert Frost, option number B William Wordsworth, option number C W H Auden, या option number D John Keats. So clearly जिन लोगों ने मेरे एक्सप्लेनेटरी वीडियोस, समरी के वीडियोस, क्वेश्चन एंड आंसर्स के वीडियोस देखे होंगे, या एक बारी से एटलीस्ट एक बारी बुक खोल के देखी होगी, तो वो फटाफट से मेरे इस क्वेश्चन का आंसर कर देंगे कि option number C W H Auden is the right option to this question. यही इस पोएम के पोएट हैं। अब ये जो पोएट हैं वो एक जर्मन जू थे, यानी कि जर्मनी में रहने वाले एक यहूदी धर्म के इंसान थे। यहूदी धर्म के लोगों को हम जूस कहते हैं, जे ई डब्ल्यू एस। जैसे हिंदू, मुस्लिम्स, अलग-अलग रिलीजन्स होते हैं, वैसे ज्यूज यानी यहूदी भी एक धर्म होता है जो कि जर्मनी में रहते थे पहले। अब जर्मनी में कौन सबसे टॉप पे था, सबको पता है, अडोल्फ हिटलर। अब हिटलर के दिमाग में एक फितूर आ गया कि भाई मेरे इस पूरे जर्मनी में सिर्फ प्योर जर्मन्स रहेंगे, यानी कि कौन रहेंगे, जिनके एंसेस्टर्स, पूर्वज प्योरली जर्मन है, यहूदी लोग नहीं रहेंगे। तो उसके दिमाग में ये बात बैठ गई कि यहूदी लोगों को निकालना है। उसने जूस को निकालना स्टार्ट किया जर्मनी से। जो चले गए सो चले गए, जो नहीं जा पाए उनको अडोल्फ हिटलर ने बहुत बुरी तरीके से मौत दी, यानी कि उनको होलोकॉस्ट किया, उनको एक साथ कंसंट्रेशन रूम्स में बंद करके एक साथ सब लोगों को ब्लास्ट कर दिया, एक साथ सबको शूट कर दिया, पॉइजनस जहरीली गैसेस उनके रूम्स में छोड़ दी, बेचारे सब तड़प तड़प के मर गए। तो यही कुछ स्टोरी थी हमारे पोएट डब्ल्यू एच ऑडेन की भी, जो कि एक ज्यू थे, जर्मन जू, जर्मनी में रहने वाले ज्यू।
ये किसी तरीके से अपनी वाइफ के साथ वहाँ से अपनी जान बचाकर बाहर निकले और इन्होंने अपना दर्द, दुख एक्सप्रेस करते हुए इस पोएम को लिखा है। Question number two, to which historical figure does Refugee Blues hint directly? तो ये जो पोम है refugee blues, किस हिस्टोरिकल फिगर यानी कौन सा हिस्ट्री का बहुत फेमस इंसान को डायरेक्टली हमें हिंट करती है कि हाँ इस व्यक्ति के बारे में हिस्ट्री से रिलेटेड इस पोएम में बात हो रही है। ऑप्शंस देखते हैं। A Mahatma Gandhi, B Albert Einstein, C Mother Teresa या डी अडोल्फ हिटलर। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया ये पूरी पोम जर्मनी के बारे में और एडोल्फ हिटलर के बारे में ये बात है कि उसने, उसके दिमाग में एक फितूर आ गया था कि जर्मनी में सिर्फ प्योर जर्मन्स रहेंगे, ज्यूज़ नहीं रहेंगे। तो यहाँ पे क्लियरली अडोल्फ हिटलर की बात हुई है, मदर टेरेसा की बात नहीं हुई है, एल्बर्ट आइंस्टाइन की बात नहीं हुई है और ना ही महात्मा गांधी की बात हुई है। That means option number D is the right option to this question. Next question, where does the poet of this poem come from? ये पोएम जो है जिसका नाम है refugee blues, इसके पोएट डब्ल्यू एच ऑडेन कहाँ से आते हैं? Where does he come from, किस जगह से वो बिलोंग करते हैं? तो ऑप्शंस हैं A England, B India, C Australia या डी जर्मनी। क्लियरली इंडिया तो हो ही नहीं सकता क्योंकि वो डब्ल्यू एच ऑडेन नाम से समझ में आ रहा है कि वो इंडियन नहीं है। मैंने अभी अभी आपको बताया भी था इंट्रोडक्शन में कि वो एक ज्यू थे, जर्मन ज्यू, यानी जर्मनी में रहने वाले ज्यू। तो क्लियरली उनकी होम कंट्री क्या थी? जर्मनी थी, जहाँ से उनको उनकी वाइफ और उनके समुदाय, उनके धर्म के लोगों को, यहूदियों को, जर्मन जूस को निकाल बाहर फेंका था और उनके साथ बहुत बदसलूक किया था एडोल्फ हिटलर ने। So option number D Germany is the right option to this question. Next, what form does this poem most closely follow? अब ये जो पोम है क्या फॉर्म फॉलो कर रही है, यानी किस तरीके की है ये पोम? क्या ये बहुत हैप्पी पोम है, क्या सैड पोम है, या अग्रेशन, गुस्से से भरी हुई है? किस फॉर्म की है, किस तरीके की ये पोम की जो पूरी टोन है, आप पढ़ोगे तो आपको वो टोन समझ में आएगी, हमें वो बताना है। तो ऑप्शन देखते हैं। ए गज़ल, क्या जब आप पोम पढ़ोगे तो आपको गज़लें सुनाई दे रही हैं, जैसे पुराने ज़माने में बड़े-बड़े गज़ल, गज़लकार होते थे जो गज़लें सुनाते थे, तो I don't think so कि इसमें कोई गज़ल है, क्योंकि रिफ्यूजीज़ यानी वो लोग जिनको अपनी कन-, अपनी ही कंट्री से बाहर निकाल दिया जाता है और कोई दूसरी कंट्री के लोग उन्हें एक्सेप्ट नहीं करते और ये बेचारे इधर उधर अपना घर, बोरिया बिस्तर बच्चों को लेके भटकते रहते हैं। तो ये उन रिफ्यूजीज़ के दुख और दर्द की कहानी है जिनका सब कुछ चला गया। तो गज़ल तो कहीं से कहीं तक नहीं है जब आप ये पोम पढ़ते हो। Option number B blues poem. अब ब्लूज का मतलब होता है समथिंग रिलेटेड टू सैडनेस।
यानी दुख से रिलेटेड। तो यस, रेफ्यूजीज़ की लाइफ में जो दुख था, जो पहाड़ टूट पड़ा था उनके ऊपर, उसके बारे में पोम है। और पोम का नाम भी है refugee blues, यानी रेफ्यूजीज़ की सैडनेस, उनका दुख। तो यस, ये एक ब्लूज़ पोम है। जैसे अपन इंग्लिश में बोलते हैं ना मंडे ब्लूज़, भाई मंडे को जॉब पे जाना है, मंडे स्कूल जाना है, ब्लूज़ अरे बड़ी सैडनेस है वीकेंड के बाद, सैटरडे संडे के बाद, तो वैसे ही ब्लूज़ पोम यानी सैडनेस से रिलेटेड की पोम। तो यस, ये एक ब्लूज़ पोम है। हमारी पोम के नाम में भी refugee blues नाम दिया है। ऑप्शन सी सोनेट। सोनेट यानी वो पोम जिसमें सिर्फ 14 लाइंस होती हैं। यूजुअली विलियम शेक्सपियर जो महान कवि, महान, महान पोएट जो थे, वो सोनेट्स लिखते थे, यानी उनकी, उनकी जो पोम्स थी वो सिर्फ 14 लाइंस की होती थी। तो क्या ये सोनेट है? अगर आप अपनी पोम की लाइंस काउंट करोगे तो ये 14 लाइंस से कई ज़्यादा है, तो ये सोनेट तो है ही नहीं। Option number D haiku. Haiku भी एक तरीके की पोम होती है जिसमें सिर्फ 3 लाइंस होती हैं, और ये टाइप की पोम सबसे पहले कहाँ ओरिजिनेट हुई थी? जापान में। इसमें फर्स्ट लाइन में आपको थ्री, अ, फाइव सिलेबल्स दिखेंगे, सेकेंड लाइन में 7 सिलेबल्स और थर्ड लाइन में फिर से 5 सिलेबल्स। तो हाइकू यानी सिर्फ 3 लाइन की कविता। तो आप जब पोम पढ़ोगे तो 3 लाइंस तो है नहीं, कई सारे चार-चार लाइन के बहुत सारे पैराग्राफ्स हैं, तो ये हाइकू भी नहीं है। Clearly option number B blues poem is the right option to this question. Next, what do you mean by the word refugee? ये जो शब्द है रेफ्यूजी, इसका मीनिंग क्या है? मैंने अभी अभी आपको बताया था कि वो लोग जिनको अपनी ही कंट्री के लोग बाहर निकाल देते हैं और कोई दूसरी कंट्री के लोग उन्हें एक्सेप्ट नहीं करते, ये उधर उधर भटकते रहते हैं, बस इनका कोई अपना खुद का घर नहीं होता, अपनी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं होती। ऑप्शंस देखते हैं। ए अ स्ट्रेंजर, क्या ये कोई बहरूपी होते हैं? नहीं, ये कोई बहरूपी नहीं होते, इनकी खुद की एक आइडेंटिटी होती है, लेकिन इनको इनकी ही कंट्री वाले किसी पर्टिकुलर रीज़न की वजह से बाहर निकाल देते हैं। B one that is forced to escape from one's own country, एक ऐसा व्यक्ति जिसको फोर्स करके ज़बरदस्ती भगा दिया जाता है अपनी ही ओन कंट्री, अपनी ही कंट्री से, जैसे जूस जिनको ज़बरदस्ती वहाँ के जर्मन के लोगों ने निकाल दिया अपनी खुद की कंट्री में, बेचारे वहीं रहते थे। तो yes, this kind of a person is a refugee. और ऑप्शंस देखते हैं। सी एन एनिमी, कोई दुश्मन, क्या ये कोई दुश्मन है? नहीं, ये कोई दुश्मन नहीं है। डी कोई टेररिस्ट, क्या ये आतंकवादी है? नहीं, ये लोग आतंकवादी भी नहीं है, ये रिफ्यूजी है। ये बेचारों को वॉर की वजह से, झगड़ों की वजह से भगा दिया गया अपनी ही कंट्री द्वारा और कोई दूसरी कंट्री के लोग इन्हें एक्सेप्ट नहीं कर रहे। तो ये लोग कोई टेररिस्ट या ये लोग कोई एनिमी, दुश्मन नहीं है। Okay, so option number B is the right option to this question.
Next, when was the poem Refugee Blues was written? ये जो पोम है refugee blues, ये कब लिखी गई है? तो ऑप्शंस देखते हैं। A during first world war, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही थी तब। Option B after first world war, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ख़त्म हो गई उसके बाद लिखी गई। Option C after second world war, second world war जब ख़त्म हो गई उसके बाद। ये option D none of the above, ऊपर दिया गया कोई भी ऑप्शन नहीं। तो clearly after first world war, ये जो जर्मनी में जो नाजी पार्टी बनाई थी हिटलर ने और ज्यूज़ के खिलाफ जो उसकी लड़ाई थी जर्मन्स के लिए जर्मनी में, ये क्लियरली वर्ल्ड वॉर वन के बाद स्टार्ट होना स्टार्ट हुई थी। तो क्लियरली वर्ल्ड वॉर वन के बाद refugee blues लिखी गई थी पोम, क्योंकि उसी के बाद ये सब हुआ था और उसके बाद उसी के बाद हमारे पोएट ने अपना दर्द व्यतीत किया था वर्ल्ड वॉर वन के बाद, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन में तो ये सब हुआ। वर्ल्ड वॉर वन जब खत्म हुई, आखिरी में इन बेचारों का सब खत्म हो गया, तो हमारे पोएट ने ये पोएम लिखी। Next, how is the society presented in the poem? इस पोम में जो सोसाइटी है, जो जर्मनी कंट्री में जो लोग थे, जो उनकी सोसाइटी थी, जो आसपास के लोग थे, वो कैसे प्रेजेंट करे गए, कैसे दिखाए गए हैं? ऑप्शंस ए डिस्क्रिमिनेटिंग। डिस्क्रिमिनेटिंग वो लोग होते हैं जो फ़र्क करते हैं। तो यस, डेफिनेटली डिस्क्रिमिनेटिंग लोग दिखाए गए हैं, क्योंकि जर्मनी में लोग ज्यूज़ को, यहूदी लोगों को, लोगों से फ़र्क करते थे, भेदभाव करते थे और उन्हें निकालना चाह रहे थे वो लोग वहाँ से। तो यस, वो लोग फ़र्क कर रहे थे तभी तो निकालना चाह रहे थे उन्हें, और सिर्फ प्योर जर्मन्स रखना चाह रहे थे। तो यस, डिस्क्रिमिनेटिंग सोसाइटी दिखाई गई है इस पोएम में। बी सेल्फिश। सेल्फिश यानी जो लोग सिर्फ खुद के बारे में सोचते हैं। तो यस, जर्मन में सारे लोग जो सिर्फ खुद के बारे में सोच रहे थे कि हमें अच्छी जॉब्स मिले, हमारे बच्चे अच्छे स्कूल्स में पढ़ें, इन ज्यूज़, इन यहूदी लोगों को बाहर निकाल फेंको, ये जाएं, जिए, मरे, कुछ भी करें, हमें तो सिर्फ हमसे मतलब है। तो yes, German society clearly selfish दिखाई गई है इस पोएम में। सी कोऑपरेटिंग। कोऑपरेटिंग यानी जब आप किसी के साथ कोऑपरेट करते हो, उनके साथ मदद करते हो, उनकी हेल्प करते हो, उनके साथ एडजस्ट होके चलते हो। तो ऐसी तो कोई जर्मन सोसाइटी दिखाई नहीं गई, क्योंकि इन लोगों ने तो बहुत एनिमल्स से भी ज़्यादा बदतर सलूक किया ज्यूज़ के साथ। ये option D both A and B. Option D कहता है कि दोनों, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों सही है। तो यस, ऑप्शन ए और बी दोनों सही है, which means option number D is the right option to this question. Next, we can not go there now, what does there refer to? अब इस पूरी पोएम में जो हमारे पोएट हैं डब्ल्यू एच ऑडेन, <clears throat> वो अपने एक और फ्रेंड को अपनी दुख भरी कहानी बता रहे हैं। अब ये जो एक और फ्रेंड है ये बिल्कुल पोएट की दुख दर्द तकलीफ को समझ पा रहा है क्योंकि वो खुद भी एक ज्यू है। तो पोएट एक लाइन में पोएम में अपने फ्रेंड से या अपने कंपेनियन से कहते हैं we can not go there now, अब हम वहाँ नहीं जा सकते। तो ये वहाँ, ये देयर का क्या मतलब है पोएट से? तो ऑप्शंस हैं ए हॉन्टेड हाउस, एक ऐसा घर जो भूतिया है, हॉन्टेड है, जिसमें भूत रहते हैं। तो आई डोंट थिंक सो यहाँ पे भूत प्रेत पिशाचों की कोई बात की गई है, तो हॉन्टेड हाउस की तो बात नहीं कही है। बी अमेरिका, पोएट क्या ये बोलना चाहते हैं कि we can not go there now, अब हम वहाँ नहीं जा सकते, यानी अब हम अमेरिका वापस नहीं जा सकते। अब पोएट कोई अमेरिका के तो थे नहीं जो उनको वापस अमेरिका में अपने घर पे जाना था, तो उन्हें अमेरिका की तो यहाँ पे कोई बात थी ही नहीं। Option C Germany, we can not go there now, यानी अब हमें वहाँ से निकाल दिया गया है, हम रेफ्यूजी बन गए हैं। We can not go there now, अब हम वहाँ नहीं जा सकते, यानी अब हम जर्मनी में जो हमारी ही अपनी कंट्री थी, जहाँ पहले एक वक्त पे हमें बहुत सेफ और अच्छा फील होता था, जहाँ हमारा खुद का घर था, काम, जॉब सब कुछ था, अब हम वहाँ वापस कभी नहीं जा सकते। तो यस, यहाँ पे देयर का मतलब जर्मनी ही है। Option D all of the above, यानी ऊपर दिए गए सारे ही ऑप्शंस, तो ऐसा हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C Germany. Next, which is not an example of irony in this poem. अब सबसे पहले आयरनी का मतलब समझते हैं। आयरनी का हिंदी में मतलब होता है विडंबना। फॉर एग्जाम्पल यूजुअली हम कहते हैं डॉक्टर का बेटा है तो डॉक्टर ही बनेगा। मान लो वो अगर बहुत छोटा सा कोई क्लर्क बन के रह गया, तो ये कितनी विडंबना की, कितनी आयरनी की बात है कि बाप डॉक्टर और बेटा छोटा सा क्लर्क बन के रह गया। तो ये एक एग्जाम्पल हुआ आयरनी का। ओके, तो अब यहाँ पे इस पोएम में बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स हैं जहाँ विडंबना की और आयरनी की बात बताई गई है, पर इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा एक ऑप्शन या कौन सा एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नहीं है आयरनी का, यानी आयरनी की बात, विडंबना की बात है ही नहीं, हमें वो ऑप्शन को चूज करना है। ठीक, option number A, that animals are treated like humans while Jews are treated like animals. तो ये बहुत बड़ी आयरनी, बहुत बड़ी विडंबना की बात थी कि जर्मनी में जितने भी एनिमल्स थे, एक डॉगी था उसको ठंड लग रही थी तो जर्मनी के लोगों ने उसको जैकेट पहना के रखी थी, बिल्कुल यहाँ तक पिन करके। एक कैट थी वो ठंड में कांप रही थी ठंडी में, तो उसको जर्मनी के लोगों ने बोला आओ आओ घर में आओ। तो जानवरों के साथ जर्मनी के लोग अच्छा बिहेव कर रहे थे, लेकिन जो जूस थे, जो यहूदी लोग थे, उनको एनिमल्स यानी जानवरों की तरह ट्रीट कर रहे थे, यानी जानवरों के साथ अच्छा ट्रीट हो रहा है और इंसानों के साथ जानवरों सलूक हो रहा है। तो ये कितनी बड़ी विडंबना की बात है। तो यस, ये विडंबना है, ये आयरनी है, लेकिन ये हमें चूज़ नहीं करना है, हमें तो वो चूज़ करना है जो कि आयरनी का एग्जाम्पल नहीं है। ओके, गलत जो चीज़ लिखी है हमें उसको चूज़ करना है।
B option, that many people fear refugees. बहुत सारे लोग रिफ्यूजीज से डरते थे। क्या ये आयरनी की बात है? नहीं, ये आंसर ऑप्शन जो है वो गलत है। यानी कि रिफ्यूजीज को तो जर्मनी के लोग डंके की चोट पे, हिटलर के दम पे कह रहे थे बाहर निकलो, हमें रखना ही नहीं है ज्यूज को अपनी कंट्री में। तो इन रिफ्यूजीज से बेचारों से कौन डरेगा, ये तो बेचारे खुद डरे डरे सहमे हुए हैं। तो इसमें आयरनी या विडंबना की कोई बात है ही नहीं। और अगर आयरनी और विडंबना की कोई बात नहीं है, यानी कि आयरनी का एग्जाम्पल नहीं है, which means ये ऑप्शन राइट है। Option number C, that the poet can not even visit his own country. ये कितनी विडंबना, कितनी आयरनी की बात है कि खुद पोएट कभी भी अपनी कंट्री वापस जा ही नहीं सकते जहाँ उनका खुद का घर है। तो यस, ये विडंबना की बात है। अगर विडंबना, विडंबना आयरनी की बात है तो ऑप्शन ये सही नहीं है, क्योंकि हमें तो वो चूज करना है जो कि आयरनी का ऑप्शन नहीं है, एग्जाम्पल जो नहीं है। Option number D, that the poet is legally dead despite being alive. अब जो पोएट हैं वो खुद जू थे, उनको वहाँ के गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने बोल दिया था कि आपका पासपोर्ट हमने डेड कर दिया है, खारिज कर दिया है। अब जिसका कोई पासपोर्ट नहीं, यानी उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं, जिसकी कोई आइडेंटिटी नहीं मतलब वो क्या है, वो डेड इंसान है। अब भले ही पोएट अलाइव थे, जिंदा उनके सामने खड़े थे, लेकिन पासपोर्ट्स जो थे वो लीगली डेड कर दिए थे, ख़त्म कर दिए थे। तो ये कितनी बड़ी विडंबना की बात है कि इंसान जिंदा है फिर भी उसको लीगली डेड घोषित कर दिया। तो यस, ये एक आयरनी है, लेकिन ये हमारा सही आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें तो वो चूज़ करना है जो कि आयरनी का एग्जाम्पल नहीं है, और वो आंसर है option number B. So option number B is the right option to this question. Next, which image symbolizes the dehumanization of refugees? कौन सी इमेज, यानी कि पोम को पढ़ के कहाँ पे आपको ऐसा लगने लगता है कि रिफ्यूजीज के साथ, ज्यूज के साथ बहुत डीह्यूमनाइजेशन हुई है, यानी जानवरों तरीका, जानवरों जैसा सुलूक किया गया है, वहशी सुलूक किया गया उनके साथ। ऑप्शंस देखते हैं। A, the poodle in a jacket. एक पूडल, पूडल क्या है? It's a type of a dog. एक डॉग ठंड में था तो उसको जर्मनी के लोगों ने जैकेट पहना दी। Option number B, the consul banging on a table. जो कौंसल था, गवर्नमेंट का जो बड़ा ऑफिशियल था, जिसके पास ज्यूज मदद के लिए गुहार लेके गए थे, वो अपना टेबल बैंग करता है, तोड़ते हुए कहता है कि तुम ऑफिशियली डेड हो, तुम्हारे पासपोर्ट्स खारिज हैं, मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। Option number C, Hitler's voice rumbling like thunder. Hitler की आवाज़ माइक पे ऐसे गूंज रही थी जैसे कोई थंडर हो रहा है, जैसे कोई बिजली कड़क रही हो, क्योंकि वो सिर्फ ये बोल रहा था जूस जहाँ दिखे उन्हें मार गिराओ, पूरी मिलिट्री को उसने आदेश दे दिया था। या option number D, the birds singing, कि जो बर्ड्स हैं वो फ्रीली सिंगिंग कर रही हैं, गाने गा रही हैं। So the right option is option number A, the poodle in a jacket, क्योंकि ये सब तो डेफिनेटली हुआ, डीह्यूमनाइजेशन यानी इंसानों जैसा सलूक नहीं किया गया। तो यहाँ हुआ जानवरों जैसा सलूक, क्योंकि जानवरों को जैकेट पहनाया गया ठंड में, लेकिन इंसान जो कि जूस थे उनको भटकने के लिए छोड़ दिया। So option number A is the right option to this question. Next, which tree is mentioned in the poem that blossoms every spring? अब पोम में एक ट्री का नाम मेंशन किया गया है जो हर साल स्प्रिंग सीजन में यानी वसंत के मौसम में ब्लॉसम होता है, यानी उसमें पुराने पत्ते गिर के नए येलो फ्रेश फ्लावर्स, खुशबूदार फ्लावर्स आते हैं। तो ऑप्शंस हैं A yew, B mango tree, C coconut tree या डी बैनियन ट्री। तो क्लियरली अगर आपने पोम पढ़ी है तो यू ट्री का मेंशन हुआ है जिसमें रेड कलर के बेरी लाइक फ्रूट्स ग्रो होते हैं। तो बताया गया है कि चर्च के बाहर, चर्च यार्ड के बाहर एक छोटा सा गार्डन था, वहाँ पे हर साल स्प्रिंग सीजन में यू ट्री में नए फ्लावर्स, फ्रूट्स, लीव्स आते थे वसंत के मौसम में। तो इससे ये रिप्रेजेंट किया गया है कि जैसे ट्री में पॉजिटिव चेंज आया, पुराने पत्ते झड़ के गिर गए, नए फ्लावर्स ब्लॉसम हो गए, तो कुछ न्यूनेस है एक पेड़ की लाइफ में। लेकिन अगर इसको कंपेयर करें हम रिफ्यूजीज़ की लाइफ में, तो उनकी लाइफ में कुछ पॉजिटिव चेंज नहीं है, कोई न्यूनेस नहीं है। उन बेचारों की लाइफ तो वही घिसी पिटी है जहाँ पे उनका सब कुछ ख़त्म हो गया है। तो कौन सा ट्री मेंशन हुआ है? Yew tree. So option number A is the right option to this question. Next, what can the image of birds best be said to symbolize? अब पोएम में बर्ड्स की इमेज बताई गई है, यानी बर्ड्स के बारे में दर्शाया गया है। तो बर्ड्स की इमेज क्या सिंबलाइज कर रही है, यानी क्या दर्शा रही है? ऑप्शंस देखते हैं। ए फ्रीडम, कि जो बर्ड्स हैं, जर्मनी के जो बर्ड्स हैं वो फ्रीडम फ्रीडम है उनको, उनको आज़ादी है, इधर भी उड़ें किधर भी उड़ें, गाना गाएं, जो करें। तो यस, जो बर्ड्स हैं वो फ्रीडम उनको मिली हुई है, आज़ादी मिली है। तो पोएट कहते हैं कि जो बर्ड्स हैं, जो जानवर हैं, इनको आज़ादी मिली हुई है कि इस पेड़ पे बैठे हैं, कभी इस पेड़ पे, कभी गाना गाएं, कभी जहां इनको उड़ना है अपने पंख फैला के उड़ सकती हैं। लेकिन हम रेफ्यूजीज़ को कोई फ्रीडम नहीं है, कोई आज़ादी नहीं, क्योंकि हमारी लाइफ में वो पॉलिटिशियंस हैं जो हमारी लाइफ में दखल अंदाजी कर रहे हैं और हमें यहाँ से बाहर निकाल रहे हैं। ये बर्ड्स की लाइफ तो बढ़िया फ्रीडम वाली, क्योंकि बर्ड्स तो जर्मनी की है ना। फ़र्क तो हम इंसानों में हो गया कि हम ज्यू हैं, वो जर्मन्स हैं, जानवरों में कोई नहीं, उनको तो फ्रीडम मिला हुआ है, आज़ादी मिली हुई है। तो बर्ड्स की इमेज डिस्क्राइब हुई है फ्रीडम यानी आज़ादी के तौर पे। बी अनहैप्पी यानी ना खुश, बर्ड्स ना खुश हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं बताया पोम में, बल्कि बताया गया है कि बर्ड्स बहुत खुश हैं और बहुत आज़ादी मिली हुई है उन्हें।
सी इम्प्रेजेंट, इम्प्रेजेंट यानी जिनको जेल में कैद करके रखा हो। तो बर्ड्स की इमेज जेल में कैद या पिंजरे में कैद नहीं बताई गई है, बल्कि बताया गया है कि वो तो बहुत खुले आसमान में जहाँ उड़ना चाहती हैं अपने पंख फैला के फ्रीडम के साथ उड़ रही हैं। या option number D none of the above, यानी ऊपर दिया गया कोई भी ऑप्शन नहीं। तो ये तो हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number A. Next, if you got no passport you are officially dead. Who said this line in the poem? अब ये जो लाइन है ये आपकी पोम में यूज हुई है, तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि ये लाइन पोम में किसने बोली है। अब इस लाइन का मतलब है कि अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है दैट मीन्स आप ऑफिशियली डेड हो, आप मर चुके हो। पासपोर्ट नहीं है मतलब नो आइडेंटिटी। तो ये चीज़ रिफ्यूजीज़ को किसने बोली? ऑप्शंस देखते हैं। ए हिटलर, अच्छा मतलब ये लोग डायरेक्ट हिटलर के पास बोलेंगे और हिटलर इनको बस ये बोलेगा, हिटलर इनको मार गिराएगा, भाई वो तो इतना हिटलर था, तो ये तो नहीं है, हिटलर से डायरेक्टली नहीं बोला। द कौंसल, कौंसल मतलब जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है जिनके पास मदद के लिए गुहार लेके गए थे ये ज्यूज, तो उसने अपना टेबल बैंग करते हुए तोड़ते हुए बोला कि भाई आपके पास कोई अगर पासपोर्ट नहीं है, आपके पासपोर्ट हिटलर ने खारिज कर दिए, यानी आपकी कोई आइडेंटिटी नहीं है, अब आप ऑफिशियली डेड हो, भले ही आप मेरे सामने अलाइव जिंदा खड़े हो। तो ये चीज़ कौंसल ने कही थी रेफ्यूजीज से। ऑप्शन सी कमिटी, कमिटी यानी जो ग्रुप बनाया गया था कि उन्होंने ऐसा कहा था? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं कहा था। Option D all of the above, ऊपर दिए गए सारे ऑप्शन, तो ये भी नहीं हो सकता क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B. Next question, what did a speaker in the public meeting say? अब वहाँ पर एक पब्लिक मीटिंग हो रही थी जर्मनी में, और जो मीटिंग में जो हेड स्पीकर था जो कि पूरी मीटिंग को कंडक्ट कर रहा था उसने क्या बोला? तो ऑप्शंस हैं A some are living in mansions, some are living in holes, यानी ये जर्मनी है, यहाँ पे कुछ लोग बड़े बड़े महलों में मैंशंस में रह रहे हैं और कुछ लोग होल्स में यानी छोटे छोटे स्लम एरिया झुग्गियों में रह रहे हैं। तो ये लाइन स्पीकर ने नहीं बोली थी, ये लाइन हमारे पोएट ने बोली थी अपने फ्रेंड को जिसको अपनी ये दुख भरी कहानी वो बता रहे थे कि कोई महलों में रह रहा है, कोई होल्स यानी स्लम एरियाज में रह रहा है, लेकिन हम ज्यूज के लिए इनके पास रहने की कोई जगह नहीं है इनको देने के लिए, हमें ये लोग निकाल रहे हैं। तो ये चीज़ पोएट ने कही थी, स्पीकर ने नहीं कही थी पब्लिक मीटिंग में। Option B, but where shall we go today my dear, but where shall we go. तो ये लाइन भी पोएट ने कही थी कि my dear मेरे दोस्त, पर हम जाएं तो जाएं कहाँ, हमारे पासपोर्ट्स खारिज कर दिए गए हैं, कोई दूसरी कंट्री हमें एक्सेप्ट नहीं करना चाहती, तो हम जाएं तो जाएं कहाँ। तो ये स्पीकर ने नहीं कहा था पब्लिक मीटिंग में, ये पोएट ने कही थी lines. Option C, If we let them in they will steal our daily bread. तो यस, ये चीज़ स्पीकर ने बोली थी पब्लिक मीटिंग में कि if we let them in, <clears throat> अगर हमने इन जूस को इन यानी अंदर आने दिया, जर्मनी में रहने की इजाज़त दी, तो ये लोग हमारा डेली ब्रेड स्टील कर लेंगे यानी चुरा लेंगे। यानी कि जो जॉब्स, अच्छी अच्छी जॉब्स हम कर रहे हैं, वो अपॉर्चुनिटीज़ जो हमें मिल रही है वो हमें इनको भी देनी पड़ेगी। तो ये लोग अच्छी अच्छी हमारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हमसे चुरा लेंगे, हमारी कंट्री में रह के हमारी जॉब्स ये करेंगे, तो इसलिए हम इनको अंदर नहीं आने देंगे। तो ये कहा था स्पीकर ने पब्लिक मीटिंग में। Option D, he said nothing, उसने कुछ भी नहीं बोला, तो ऐसा कुछ नहीं था, उसने तो बेचारा बहुत कुछ बोल दिया और बेचारे जूस को बहुत भयंकर तरीके से हर्ट कर दिया। So option C is the right option to this question. Next, what is the tone of the poet in the poem? अब जो पोएट जिस टोन से अपनी पूरी पोएम बता रहे हैं उनकी वो टोन कैसी है, तो ऑप्शंस देखते हैं। ए ग्लूमी, ग्लूमी मतलब सैड, क्या उनकी बहुत दुखी टोन है? यस डेफिनेटली ग्लूमी, दुखी वाली टोन है, क्योंकि उनकी लाइफ बर्बाद हो गई, उनके लोग मर गए, उनका घर परिवार पैसे बच्चे सब पीछे छूट गए, कुछ बच पाए कुछ नहीं बच पाए, उनका सब कुछ खत्म हो गया। तो यस उनकी टोन जो थी ग्लूमी यानी बहुत दुख से भरी थी। बी एक्साइटेड, क्या वो बहुत एक्साइटेड थे कि अरे हम रेफ्यूजी बन गए, हमारा सब खत्म हो गया? बिल्कुल नहीं। जॉयफुल यानी हैप्पी, क्या वो बहुत खुश हो के अपनी दुख भरी कहानी बता रहे थे? Not at all. Aggressive, क्या उनके अंदर गुस्सा था जर्मन्स के खिलाफ? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि वो इतना हेल्पलेस फील कर रहे थे क्योंकि उनके पास सब कुछ बचा ही नहीं था, सब खत्म हो गया था, बड़ी मुश्किल से तो उनकी जान बची थी। So option number A gloomy is the right option to this question. Next, what is the theme of the poem? ये जो पोएम है इसकी थीम क्या है, यानी बेसिकली ये पोएम है किस बारे में? तो ऑप्शंस देखते हैं। ए आइसोलेशन, आइसोलेशन यानी अकेलापन। तो यस जर्मन्स ने जूस को बिल्कुल अकेला छोड़ दिया, अलग थलग कर दिया। अब ये लोग जाके जिए मरे, उससे जर्मन्स को कोई मतलब नहीं था, तो यस आइसोलेट कर दिया। तो यस आइसोलेशन एक थीम बताई गई है पोएम में। बी पेन, पेन यानी दुख दर्द तकलीफ। तो यस उन रिफ्यूजीज का दुख दर्द और तकलीफ पोएट ने इस पोएम में बताया है अपनी मुंह जबानी की, कैसा उनको फील हुआ था जब उनको अलग कर दिया था जर्मनी से। सी सेपरेशन यानी किसी से सेपरेट हो जाना, अलग हो जाना। तो यस जर्मन्स ने खुद से सेपरेट कर दिया था, अलग कर दिया था ज्यूस को बड़ी बेरहमी से और बुरी तरीके से। तो यस सेपरेशन भी एक थीम बताई गई है कि अपने घर से सेपरेट होना, अपनी कंट्री से अलग होने का जो दुख होता है वो कैसा होता है। Option D all of the above, तो yes all of the above is the right option to this question.
So children, here we come to the end of this session. I hope आपको सारे mcqs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, जो वहाँ ना मिले तो हमारी वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पर जाएंगे इस तरीके का एक पेज आएगा। फॉर एग्जांपल class 11th के वीडियोस देखने तो इस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल English की woven words के वीडियोस देखने तो इस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो woven words के जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं उसकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। फॉर एग्जांपल आपको woven words का ऐसे माई वॉच का वीडियो देखना है तो इस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.